दोस्तो डीडीफीरीडीस में अगला मैच का सिड्यूल आ गया है जहां पे बताया गया है कि अब डीडीफीरीडीस में अगला कौनसा मैच की लाइब स्ट्रीमिंग की जाएगी तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को इसी अपडेट के बारे में बताने वाला हूँ तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आप हमें कमेंट करके जरू बताएं कि इस बार IPL 2024 कौनसी टीम जीतेगी तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो तो दोस्तों डीडि फ्री डीस में अब तक IPL के 9 मैचों की लाइब इस्ट्रीमिंग की जा चुकी है और यहाँ पे जो आपका लास्ट आपिल मैच की लाइब इस्ट्रीमिंग की गई थी वो यहाँ पे आपका 14 अप्रेल को की गई थी जहां पे बताया गया है कि अब अगला मैच कुनसा लाइब स्ट्रीमिंग की जाएगी तो यहां पे दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूँ यहां पे जो IPL की सबसे अधिक मैचों की लाइब स्ट्रीमिंग की जा रही है वो यहां पर चेन्ने सूपर किंग्स की की जा रही है क्योंकि दोस्तों चेन्ने सूपर किंग्स के मैच की लैब इस्ट्रीमिंग जब डीडी फिरी डीस में की जाती है तब तक इनकी टीआर पी Yesterday s तीयार पी यहां पर काफी तेजी से बढ़ती है अब ऐसे में दोस्तों यहाँ पे जो अगला मैच की लैब स्ट्रीमिंग की जाएगी वो यहाँ पे आपका फिर से चन्ने सूपर किंग्स की की जाएगी तो यहाँ पे दोस्तो जो अगला APIal मैच की लाइब स्ट्रीमिंग की जाएगी, वो यहाँ पे आपका 19 अपरेल को की जाएगी, तो 19 अपरेल को यहाँ पे जो APIal का मैच खेला जाएगा, वो यहाँ पे आपका चेन्ने सुपर किंग्स वर्सेस, लगनाउ सुपर जाइंट के बीच में मैच खेला जाएगा जी यहां दोस्तों 19 अप्रेल को साम साड़े साथ बजे से चेनने सूपर किंग्स वर्सेस लखनाउ सूपर जाएंट के बीच में IPL का मैच खेला जाएगा और इस मैच की लाइब स्ट्रीमिंग की जाएगी डीडी फ्री डीस के इस्टार उत्सो मूवी चैनल पे यानि की दोस्तों अब आप अगला मैच डीडी फ्री डीस में लाइब देख पाएंगे 19 अप्रेल को इसके अलावा दोस्तों और कौन कौन से मैच आपको डीडी फ्री डीस में फ्री देखने को मिलेंगे तो इस पर अपडेट आप लोगों को हमारे चैनल में वीडियो के माधियम से जानकारी मिल जाएगी और साथी दोस्तों सबसे पहले अपडेट आप लोगों को हमारे टेलिग्राम चैनल पे दी जाएगी तो टेलिग्राम चैनल को जोइन करना ना भूलने लिंक आपको इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट बॉक्स में मिल जाएगे तो यह कुछ अपडेट आज यहाँ पे डीडी फ्री डीस यूजर्स के लिए निकल कर सामने आये थें तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए अपडेट को लेकर तब तक के लिए जैहिन वंदे मातम